हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel crypto bar में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं दो ऐसे कॉइन्स की जो कि अपने आप में बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, दोनों के दोनों ही। दोस्तों बात कर रहा हूं Polkadot और Solana की। दोनों के दोनों कॉइन ही अपने आप में बहुत ही ज़्यादा सुपर स्ट्रॉन्ग है और बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट अभी तक दे चुके हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों दोनों के बारे में ही डिटेल में बात करेंगे, कौन सा कॉइन बेटर है, कौन सा कॉइन फ्यूचर में ज़्यादा प्रॉफिट दे सकता है। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में शुरू से आखिर तक। जो लोग नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दे ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको इंस्टेंटली मिलता रहे। और जिन लोगों ने Telegram चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, नीचे दिए गए लिंक से वो Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक से अगर आपको नहीं मिलता है तो वही लिंक आपको कॉपी पेस्ट कर देना है Telegram के सर्च बार में, आपको हमारा चैनल इजीली मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले चलते Solana के कॉइन मार्केट कैप के पेज पर। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोनों की मार्केट रैंक की। तो यहाँ पर अगर Solana की मार्केट रैंक देखी जाए तो 14 है, यानी कि 14, और Polkadot की मार्केट रैंक अगर देखी जाए तो 9 है, यानी कि Polkadot 9 नंबर पर है और Solana है 14 नंबर पर, यानी कि 14 नंबर पर। वहीं अगर मार्केट कैप की बात की जाए तो Polkadot की मार्केट कैप आप देख सकते हैं यहाँ लगभग 14.9 बिलियन यूएस डॉलर। और अगर Solana की मार्केट कैप की बात करें तो 9.3 बिलियन यूएस डॉलर के आसपास इसकी मार्केट कैप है। और अगर सर्कुलेटिंग सप्लाई की बात करें Solana की तो 272.6 मिलियन के आसपास इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई है। और Polkadot की अगर सर्कुलेटिंग सप्लाई की बात करें तो लगभग 957.6 मिलियन Polkadot कॉइन्स की इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई है। वहीं अगर Polkadot की मार्केट डोमिनेंस की बात करें, यानी कि मार्केट में इसका कितना हिस्सा है, अगर उसकी बात करें तो लगभग Polkadot का है 1.04% और मार्केट डोमिनेंस में इससे Solana थोड़ा पीछे है। इसका डोमिनेंस अराउंड 0.64% के आसपास है, जो कि Polkadot से काफ़ी कम है। अभी बात कर लेते हैं दोनों कॉइन कॉइन मार्केट कैप पर कब कब लिस्ट हुए। तो अगर बात करें Solana की तो Solana लगभग यहाँ पे आप देख सकते हैं 12 अप्रैल 2020, यानी कि इसको लगभग एक साल से ज़्यादा हो चुका है, एक साल दो महीने। और यहीं अगर Polkadot की बात करें तो Polkadot coin market cap पर लिस्ट हुआ 20 अगस्त 2020, यानी कि अगले महीने इसको एक साल होने वाला है, यानी कि Solana Polkadot से 2-3 महीने पहले लिस्ट हो चुका था। अभी बात कर लेते हैं प्राइस की। तो Polkadot के प्राइस अगर अभी देखें तो 15.63 यूएस डॉलर है और Solana का प्राइस अगर देखें तो 34.21 यूएस डॉलर है अभी। और अगर ऑल टाइम हाई की बात करें तो Solana का ऑल टाइम हाई लगभग 55.9 यूएस डॉलर, लगभग आप 56 यूएस डॉलर इसको मान सकते हैं। और वहीं अगर Polkadot के ऑल टाइम हाई की बात करें तो Polkadot का ऑल टाइम हाई जो है वो है लगभग 48.68 यूएस डॉलर, यानी कि 47 यूएस डॉलर के आस, आसपास आप इसको मान सकते हैं। तो यहाँ पे अगर ग्रोथ की बात करें तो ग्रोथ के मामले में Polkadot से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहा यहाँ पे Solana. Solana की ग्रोथ अगर आप देखोगे तो ये 0.07 यूएस डॉलर से, यानी कि अगर आईएनआर में हम देखें 0.07 यूएसडी टू आईएनआर, तो यहाँ पे आप देख सकते हो पाँच रुपया बीस पैसा, यानी कि लगभग पाँच रुपये बीस पैसे के आसपास यहाँ पर लिस्ट हुआ था। और जो इसका ऑल टाइम हाई है वो लगभग है 56 यूएस डॉलर के आसपास इसका ऑल टाइम हाई है। तो पाँच रुपये बीस पैसे से लेकर फिफ्टी सिक्स डॉलर तक का सफ़र इतनी तेज़ी से, यानी कि लगभग चार हज़ार एक सौ साठ रुपये के आसपास, पाँच रुपये से लेकर चार हज़ार रुपये तक का सफ़र आप देख सकते हो कितनी तेज़ी से Solana ने यहाँ पे अचीव किया फिर मात्र एक साल में। और वहीं अगर Polkadot की बात करते हैं तो Polkadot का जो ऑल टाइम हाई है वो है लगभग 48 यूएस डॉलर, लेकिन अगर यहाँ पर इसकी लिस्टिंग की बात करें तो 2.76 यूएस डॉलर पर यह लिस्ट हुआ था, यानी कि अगर इसको आईएनआर में हम कन्वर्ट करते हैं 2.76 तो लगभग 205 रुपये में ये यहाँ पर लिस्ट हुआ था। और अभी इसका जो ऑल टाइम हाई था वो था लगभग 48 यूएस डॉलर। तो इसका भी एक बार प्राइस देख लेते हैं आईएनआर में, तीन हज़ार पाँच सौ छियासठ रुपये। तो आप अगर यहाँ पर कंपैरिजन करें दोनों का कि ग्रोथ किसने की, तो ग्रोथ की Solana ने बहुत तेज़ी के साथ, यानी कि लगभग 0.07 यूएस डॉलर से 56 यूएस डॉलर तक की ग्रोथ की। और वहीं अगर Polkadot की बात करें तो two point two point seven US dollar से 48 यूएस डॉलर तक की ग्रोथ Polkadot ने की। तो यहाँ पर जो है Solana इसे तेज़ निकला ग्रोथ के मामले में, और फ्यूचर में भी Solana से ज़्यादा उम्मीदें हैं क्योंकि Solana Polkadot के मुकाबले बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट आपको दे सकता है। तो यहाँ पे अगर आप इन दोनों में से किसी एक को चूज़ करने की सोच रहे हैं तो मैं आपको Solana की एडवाइस दूंगा, क्योंकि यहाँ पे एक दो रीज़न और है कि आप अगर देखोगे मार्केट क्रैश में Polkadot का प्राइस 48 से आ गया है 15 यूएस डॉलर तक, और Solana का प्राइस अगर आप यहाँ पे देखें तो Solana पे कोई इतना खास फर्क नहीं पड़ा है, 55 से 34 यूएस डॉलर तक आया है। तो यहाँ पे मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर आप इन दोनों में किसी एक को चूज़ करना चाह रहे हैं तो वो है Solana. आप Solana के साथ जा सकते हैं, थोड़ा लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा प्रॉफिट आपको दे सकता है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट जरूर करना, कमेंट में जरूर बताना, लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, जो भी आप कर सकते हो वो कर देना। और अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।